नमस्ते मित्रो, आज हम संस्कृत में समय को कैसे देखा जाता है, समय को कैसे लिखा जाता है, कितने बजे इत्यादी को आज हम जानेंगे संस्कृत में समय को लिखते हैं कुछ चीजें आपको बहुत जानना जरूरी है जैसे संस्कृत में जैसा लिखा हुआ होता है वैसे उच्चारण नहीं होता है जैसे एक तीस लिखा है तो आप एक तीस वजे नहीं कहते हैं जैसे हिंदी में भी तो वैसे ही संस्कृत में भी ऐसा नहीं कहा जाता है और दूसरी बात आपको समझना ये है कि अंक का जो स्वरूप आपने पढ़ा है और सुना है वैसे आपके समय के साथ लगेंगे नहीं जैसे एकह बालकह एका बालिका आपने पढ़ा है किन्तु उस परकार के सब्द अब समय को लिखते हुए नहीं लगा सकते उनके स्थान पर संख्या के मूल सब्द उनको लगाना है वो मूल सब्द आपको केवल बारा ही याद करने है चलो गाते हुए उन बारा सब्दों को याद कर लेते हैं एक, द्वी, त्री, चतुर, पंच, सड, सब्द, अश्ट, नव, दस, एकादस, दुआदस बस इतना है येदी परिक्ष्या में केवल दस, एगार या पांच बजा हुआ दिखाए तो आपको कुछ भी नहीं करना है बस आगे बादनम बादने इत्यादी आपके परस्ण प उठाएंगे और सब्द को ले जाकर जोड़ देंगे काम पूरा हो गया आगे वादनम बादने जो है उसको आप जोड़ दीजिए जैसे पांच बजा है तो पंच को उठाया और जोड़ दिया पंच वादनम अथवा पंच वादने पंच वादन तह कुछ भी होगा प्रस् सब्द करने अभी आपने 12 सब्द याद किये एक से लेकर बारत कंक अब पांच और याद कर लीजिए वो हैं सपाद सार्ध पादोन अधिक और उन इन पांच सब्दों को आप पहले संस्कृत को हिंदी के साथ रिलेट करिए देखिए कैसे सपाद हमने जिसको पढ़ा है उ सपाद सबा सार्ध को साधे सार्ध को साधे और पाउने को पादोन अथवा पादोन को पाउने जब भी आप परिक्षा में लिखते हैं तो समय के बाद सेंटेंस में वादनम या वादने अपने आप जुड़ जाता है इसके लिए आपको अलग से जोडने की जरुरत नहीं यह कई पहले ही कहा जा चुका है केवल उसके जगह में डैस लगाना है यानि पड़ी लकीर छोटी से लकीर आपको जोडना है जैसे देखो यहां 12 बजकर 15 मिनट लिखा है इसे हिंदी में सबा 12 का जाएगा तो संस्कृत में सपाद 12 से लिखें आपको सपाद लेने के डैस लगाना है फिर अंक के स्थान पर 12 लिखना है इसी परकार अन्य एक से लेकर 12 तक होंगे जहां साड़े का आकड़ा समय में देखे तो सार्थ जोड़ो जैसे साड़े 5 सार्थ पंच अब पाउने को देख लेते हैं पाउने को संस्कृत में कहा क्या का जाता है पादो पादो न पाउने अब पाउने च्ख कहना है तो क्या होगा लिखा मिलेगा पांच पैटारिश अब यहां ध्यान रखना है कि पांच बजगर 25 मिनट विद चुके हैं अता यह केवल चह के करीब हो गया लिखते या बोलते समय हम पाउने चह कहते हैं उसी को संस्कृत में प पादोन दुईवादनम क्योंकि दो बजने में 15 मिनिट हैं इसलिए हम 1.45 को पादोन दुईवादनम कहेंगे और अन्य में भी इसी परकार लागू होगा आप यहां पर चित्र में देख सकते हैं यह तो हुआ सपाद सार्ध और पादोन का तरीका यदि कई 10 बज कर 10 मिनिट क क्या करेंगे हम आपको एक और ट्रिक बता रहे हैं देखो सीधा सरल तरीका यह है कि पाउने से अधिक हो जुका हो जैसे 5 बज कर 50 मिनिट 5 बज कर 55 मिनिट इत्यादी हो तो उसके साथ उन लगा दो बड़ी उन और लिखे हुए संख्या से आगे की संख्या लिखो पाउने 50 है तो 6 बजने में 10 मिनिट बचे हैं यही संस्कृत में कहना है 5 बजने के बाद आगे के संख्या हो गए 6 बजना अब संस्कृत में 10 उन और शट वाधनम यह वादने जो भी बोलना हो गा यह लिखना होगा अब पाउने से कम हो तो आप अधिक लगाकर वही शंख्या तो हम कहेंगे चट्वारिम्सत अधिक चतुर अब इतना ही आगे आप वाधनत यत्यादी प्रस्ण पत्र से लेंगे पाँच वीश है तो आप क्या लेंगे 20 के स्थान पर विम्सति उसके बाद अधिक उसके बाद पंच तो ऐसे वो गया विम्सति अधिक पंच अब डैस कह समयह या इदानिम कह समयह ऐसे कोई प्रस्ण पूछता है तो आप क्या लगाएंगे उसमें ये बताते हैं आपको कैसे बताएंगे उत्तर जैसे अगर आपसे कोई सीधा प्रस्ण पूछ रहा है कह समयह तो आप कहेंगे इदानिम सप्तवादनम सार्ध सप्तवादनम पाद लगाएंगे जैसे सार्ध सप्तवादने अथवा सपाद अश्टवादने अहम विद्यालयम गच्छामी अथवा पाठम पठामी अथवा सपाद सप्तवादने अहम ग्रिहात आपणम गच्छामी इत्यादी कोई वी वाक्य हो इसमें इस्मर्ण करने योग्य क्या बाते हैं इसको आप एक बार फिर ध्यान में रख लिजिए, संस्कृत में संपूर्ण समय संबंद सब्द समस्तपद हैं, इसलिए आपको मूल संख्या लेना है, जैसे एक, द्वी, त्री, चतुर, पंच, सड, सब्त, अश्ट, नव, दस, एकादस, द्वादस, इत्यादी, विमसती, जाँ पर विशरग है, जैसे बिमसती, एक बिमसती, उन सबको विशरग हटा कर लेना है, और इनके साथ आगे पीछे सब्द को जोड़ना है, जोडना मतलब यह समस्तपद है, जोडने में अगर आपको समर्थता नहीं है, कहीं कहीं संधी होने की संभावना होती है, वहाँ कोई रूप हो तो उसी को जोड़ें अपने आप से कुछ भी ना लिखें संस्कृत में यह बहुत महत्व पुर्ण है कि जितने अधिक सब्द लिखेंगे उतने अधिक दोस होने की संभाव ना होती है चलिए अगले वीडियो में आप से मिलूंगा